हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE app.
Lockdown के बाद आखिरकार करीबन ढाई महीने बाद खुलेंगे आठ जून से देश भर में मंदिरों के कपाट। किस तरीके की है तैयारी, यही दिखाने के लिए मैं आपको लेकर आया हूं Delhi के प्राचीन हनुमान मंदिर पर, कनॉट प्लेस का हनुमान मंदिर। यहां पर भी तैयारी पूरी कर ली गई है, जिससे कि जब श्रद्धालु आए तो पूरे नियम कायदों का पालन करने के बाद ही उनको अंदर जाने दिया जाए। किस तरीके की तैयारी, मेन रोड से ही आपको वो तैयारी दिखनी शुरू हो जाएगी। जगह जगह सोशल डिस्टेंसिंग के लिए मार्किंग कर दी गई है। जो भी श्रद्धालु आएंगे वो सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा पालन करेंगे। जैसे जैसे वो आगे बढ़ेंगे तो उसके बाद भी ये पूरे रास्ते पर ही इस तरीके से मार्किंग की गई है। यहाँ पर रेलिंग लगी है, इसके बीच में लाइनें चलती हैं, लेकिन अब श्रद्धालुओं से कहा जाएगा कि आप इस रेलिंग को ना छुएं। लगातार उनको इस बारे में जानकारी दी जाएगी। इसके साथ ही इस ये जो रेलिंग लगी हुई है इसको वक्त वक्त पर सैनिटाइज किया जाएगा। कोशिश यही होगी कि किसी भी तरीके से Corona संक्रमण यहाँ पर ना पहुँचे। जैसे जैसे श्रद्धालु आगे बढ़ेंगे, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए मंदिर के द्वार पहुंचने के बाद में अमूमन ये मेटल डिटेक्टर तो आपको पहले से भी दिखता था, लेकिन अब मेटल डिटेक्टर के पीछे एक और सुरक्षा कवच है। वो क्या है वो देखना भी ज़रूरी है। मेटल डिटेक्टर को जैसे ही क्रॉस करेंगे, यहाँ पर सैनिटाइजिंग टनल बनाई गई है। इसमें से जैसे ही कोई भी शख्स गुजरेगा इस तरीके से सैनिटाइज होगा। यहाँ पर कुछ सेकंड निकलने के बाद में वो आगे बढ़ेगा। फिलहाल मंदिर का जो गेट अभी बंद है वो खुला होगा। यहाँ से अंदर जैसे ही जो है आप आगे बढ़ेगा वो शख्स, थर्मल स्कैनिंग की जाएगी, थर्मल टेम्परेचर चेक किया जाएगा। उसके बाद में अगर वो सही होगा तो उसको अंदर जाने की अनुमति होगी। फिलहाल हनुमान जी की तस्वीर हमको बाहर ही दिख रही है, लेकिन जब द्वार खुलेंगे तो जब अंदर लोगों को जाने की अनुमति होगी, उस दौरान जैसे ही गेट के अंदर पहुंचेंगे वहां पर सैनिटाइजर लगा होगा। अंदर घुसते ही पहले श्रद्धालुओं को अपना हाथ सैनिटाइज करना होगा। हाथ सैनिटाइज करने के बाद में यह भी निर्देश दिया जाएगा कि भले ही आपने हाथ सैनिटाइज कर लिया है, लेकिन फिर भी घंटे नहीं छुएंगे, प्रसाद नहीं चढ़ाएंगे, फूल माला नहीं चढ़ाएंगे। आरोग्य सेतु ऐप यहाँ से ही दिखा कर अंदर जाना होगा, क्योंकि श्रद्धालु नंगे पैर जाते हैं मंदिर में, लिहाजा जो पैर हैं वो तो यहीं पर सैनिटाइज उनके हो जाएंगे, डिसइंफेक्ट हो जाएंगे। तो कुछ इस तरीके का इंतजाम है। मंदिर के अंदर पहुंचने के बाद भी उनको ना कोई प्रसाद दिया जाएगा, ना कोई फूल माला दी जाएगी। और वहां पर भी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए एक एक करके श्रद्धालु अंदर जाएंगे, बाहर आएंगे, तब दूसरे श्रद्धालुओं को अंदर जाने का अनुमति होगी। तो कुछ इस तरीके की तैयारी की गई है मंदिर परिसरों में। यानी कि अभी तक सिर्फ एक सुरक्षा जांच होता था, लेकिन अब Corona से बचाव के लिए भी की गई है ये पूरी तैयारी। मकसद एक ही है कि आस्था के, के चलते कहीं Corona को फैलने का मौका ना मिले, इस वजह से आस्था पर विश्वास रखिए, आस्था के साथ ही Corona से बचाव का भी पूरी सावधानी बरतिए। और यही तैयारी की गई है अलग अलग मंदिरों में भी, जो फिलहाल हमको दिख रही है Delhi के कनॉट प्लेस के प्राचीन हनुमान मंदिर पर। मकसद यही है कि केंद्र सरकार के दिशा निर्देशों के साथ में मंदिर खोला जा रहा है, लेकिन सावधानी पूरी होनी चाहिए जिससे कि Corona संक्रमण को फैलने का मौका ना मिले और जो आस्था है उसमें भी कहीं से चोट ना पहुंचे। कैमरा पर्सन अजय तिवारी के साथ अंकित गुप्ता, ABP news, Delhi.
ये है ABP News, आपको रखे आगे।